आपको स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक इंडस्टर अकैडमी पे हम अबिद करते हैं कि आप अपने घरों में सुरक्षित होंगे और सेफ होंगे जैसा आपको पता है कि अभी लोकडाउन चल रहा है तो आपके पढ़ाई करने का मन नहीं कर रहा होगा तो इस मन को बद लिए और पढ़ाई की तरफ रूजी हो जाईए ठीक है तो चलिए आज सुरू करते हैं अपना लेक्षर तो जैसा कि आम ने आपको पहले वीडियो में बताया था कि हम आने वाली अगली वीडियो में उर्दू अर्दू अलफाबेट पढ़ेंगे तो इससे पहले हम दो व अच्छे है हमारे चैनल पर नए है मैं उसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबा दें कि इससे यह होगा कि जब भी हम कोई वीडियो डालेंगे नई तो आपको नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाएगा तो फिर अर्दू अल्फाबैट हैं वह हिंदी से रिलेट करके हमने पड़ेते तो आज हम बेसिक उर्दू की जो अल्फाबैट है जो एकदम ओरिजिनल अल्फाबैट है उर्दू की वह पड़ेंगे तो आईए शुरू करते हैं आज की अपनी अल्फाबैट उर्दू की तो सबसे पहले जैसे हम पहले हर वीडियो में बनाते इस वीडियो में भी इस तरह से क्या पैराग्राफ बना लेंगे तो सबसे पहले क्या बनाएंगे हम पैराग्राफ तो यहाँ पर आप लिख लीजिए अर्भी अर्भी तो मैंने उस वीडियो में बताया था कि अर्भी में यानि कि अर्दू में अक्षर को क्या कहते हैं हर्फ कहते है यानि कि अक्षर को क्या कहते हैं हर्फ यानि कि हिंदी में अक्षर होता है इंगलिस में वर्ड होता है या लेटर होता है और अर्दू में और अर्विक में क्या होता है हर्फ होता है तो आप यहां पर अर्भी मत लिखिया आज क्योंकि अर्भी तो हम पहले लेक्षेनल पढ़ चुके हैं यहां पर अर्दू लिख लिए जादा बहतर रहेगा इस तरह से लिख लिए जे अर्दू पेड़ाग्राफ बना लिए और यहाँ पर क्या लिखेंगे हम हिंदी साफ साफ अक्षरों में दिख रहा होगा आपको यहाँ पर उर्दू और यहाँ पर क्या लिखेंगे हिंदी तो आज हम मोशनी सारे जो है वो उर्दू के अक्षर पढ़ेंगे उर्दू alphabet पढ़ेगे क्योंकि इससे पहली वाली वीडियो में कुछ उर्दू के वर्ड रह गए थे क्योंकि हमने उसे हिंदी से रिलेट कर पढ़ा था यानि कि हिंदी के तो सारे अक्षर आ गए थे लेकिन उर्दू के नहीं आए थे तो आज हम उर्दू के सारे हिंदी को मिलागे क्योंकि उसकी जो प्रनुशेशन है उसका जो तलफूस है वो एक बार में आपसे अदा इसलिए उसको जो आपको एक बार अदा नहीं होगा इसलिए उसको हम क्या करेंगे थोड़ा सा हिंदी से पढ़ेंगे आप उसकी हिंदी देख सभी आप उसको इसके बाद आता है अलिफ मद इसको भी क्या पढ़ेंगे हम अलिफ और अब आता है यानि के इसमें नीचे नुक्ता आता है या फिर उप नीचे दर्मियार में नुक्ता आते हैं। अर्दु में जो सारा खेल है वो किसका है नुक्तों का है बागी जायतर जो अलफाज है वो एक ही तरह शकल के होते हैं ठीक है तो बागे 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 बा या से भी लिख सकते हैं, आप सा लिख सकते हैं, ठीक है, इसके एदाईग कि आपको जायरे ज़ल्डी समझ माई रागेए है, सा, अब बात करते हैं, जीम की, इसको relative भ distress is this, जा, अब बात करते हैं, चा शा इसमें तिन न्क्ते आते हैं, यह होता है चा, और अगला जो है वो है हा उसको क्या बोलते हैं हा तो यह हो गया हा तक आप जल्दे जल्दी नोट कर लीजिए क्योंकि आज की जो किलास है वो थोड़ी लंबी होने वाली हैं ओचकी कि अब आता है कि और हिंदी में आता है खा को और अब जो अगला आप पडाल यानी कह रंपर आप और फिर जाय इसको सै और इसमें नहीं जो एक नए वर्ड़ है जो इस से मिलता जलता है वो आता है डाल यह डाल यह डाल है यह जाल है और यह डाल है अब बात करते है रा की यह आता है रा और फिर आता है जा यह भी किसे सो होगा जा से यह जहाद से सो जोगा अब बात करते है अगले की यह आता है अडा यह इस तरीके से होगा अब बात करते है यह नया वड़ है जो mostly अर्भी से आया है इरानी से आया है सुरी इरानी लेंगवेज से है इसको बोलते है जा ठीक है यह इस तरह से होता है जा यह mostly कम यूज होता है जैसे आपने देखा होगा टेली विजन तो टेली विजन में जो जा यूज होता है वो यही वाला यूज हो है ठीक है इसके आगे जो बात करते हैं फिर आता है हमारा सीन इसको क्या बोलते हैं सीन इसके बात आता है स्वाद इसको बोलते है साद इसके बात आता है जाद ये भी जाद फिर आता है ता ये हो गया ता फिर आता है जाद फिर ये भी का होता है जाद आप परेशान नहों कि यहां पर भी जा है और यहां पर भी जा है और यहां पर भी जा है इन सब की जो शकले हैं वो मैं आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड करा दूँआ कि कौन से वर्ड किस से रिलेट होगा अब भी आप सिर्फ उर्दु की जो अल्फबेट है उस मुझंपे ध्यान दीजिये तो हमात है है का कि ता होगया जाह होगया अब बात करते हैं अगले हरफ की एजिया पर क का आन इसको क्या कहते हैं आई को यह खजयंदा घान घाई हैं लानित गाईन होगा प्र फा यह होता है फा फिर आता है काफ ये बड़ा काफ है इसके निक्ते इस तरह से नुक्ता आता है इसको बोलते है काफ और ये भी क्या है ये छोटा काफ है इसको ये क्या बोलते हैं काफ इसको भी काफ बोलते है ठीक है एक छोटा काफ होता है और एक बड़ा काफ होता है अब बात करते हैं गाफ की, जो अगली इसमें फैरिस्क में है, यह बोलता है गाफ इसको बोलते हैं गाफ, तो काफ हो गया, बडा काफ, छोटा काफ और गाफ अब बात करते हैं लाम की, यह हो गया लाम लाल लाल नहीं है लाम लाम के बाद है मीम इसको बोलते है मीम फिर आता है नून और फिर होता है नून ठीक है नून के बाद क्या आता है वाव नून गुन्ना ठीक है नून और नून गुन्ना में सिर्फ एक चीज का फरका वो है बिंदू का यानि के नुकते का ये क्या होता कहा है नून गुन्ना होता है का नून गुन्ना इसको बोलते है नून गुन्ना यह कहां पर धोसकी होता है उसका यूस हम आगे बताएंगे महीं अभी सिर्फ अप उनूर्थ कि alphabette कुछ उसपे इयान दिलिजआ तो यह होगया नून गुन्ना अब आएगा वाउ पार कि इसके बाद एक और हर्फ है वहाई यह वाला दापीसे एसे अपना सकते यह पिर दो कि चश्मीं चश्मी के दो यह चश्मी के दो चस्मीय है अप अब बात करते है हम्सा की ये क्या है हम्सा इसको मोसली हम्सा किस से दिलोट किया जाता है ऐसे इसको ऐसे आना से डिनोट किया जाता है अब बात करते है या की तो यह छोटी या है या और यह बड़ी या है और इसको ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आपको सवज में आ गया होगा आप जल्दी से इसको नोट डाउन कर लीजे आज का लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाएगा इसलिए आपके वाटसब के नोटिफिकेशन, फेस्बुक का नोटिफिकेशन, यूटूब के नोटिफिकेशन सबको म्यूट कर दीजिए क्योंकि आज का लेक्चर है, वो बहुत इंपोर्टेंट है, ऐसे नहीं है कि ये किसी एक पर्टिकुलर क्लास के लिए है, आप चाहे नरसरी से लेके पिएज़ि तक सब में ये वाले कोशन पूछे जाते हैं, जिसको कहते है रसमुल खत, आज हम जो पढ़ रहे हैं वो ये मजबूत होगी, उसकी जो बिल्डिंग होगी, जो उसके उपर का फिलोर होगा, वो इतना ही मजबूत होगा, तो आज हम जो रसमुल खत पढ़ रहे हैं, या फिर फारसी लिपी भी कहते हैं, ठीक है, तो आज हम ने अर्दु के जितने भी अलफाज थे, वो पढ़े है एक बार हम उसको एक बार जल्दी-जल्दी क्या कर लेंगे, रिपीट कर लेंगे, तो सबसे पहले हमने पढ़ा था अलिफ, अभी जो पढ़ा है, फिर बड़ा अलिफ, यानि कि ये छोटा अलिफ है, ये आ है, इसको क्या कहते हैं, मैंने पिछली वीडियो में बताया था आपको जो इस तरह से टंडर लगता है, इसको बोलता है, मद, अब बात करते हैं, बा की, फिर आता है, पा, और फिर आता है, टा, ये भी टा है, स्वरी, टा निया आएगा, ता और फिर आएगा, सा, आप देख रहे होंगे, कि इन सब की शकल जो है, मतलब जो इनकी लिखन इनकी तहरीर है, मतलब जैसे लिखते हैं, उसको उर्दू में तहरीर कहते हैं, जो इनकी तहरीर है, जो इनकी शकल है, वो सेम तरह की है, तो इसलिए उर्दू में जो अल्फाबैट बनाई गई गई है, वो हर्फों के शकल के एतबार से बनाई गई है, और जो हिंदी की व आवाज देते हैं जो एक तरीके से एक जंगे से मक्सूस जंगे से निगलते हैं उनको एक गुरूप में रखा गया है जो बच्चे अच्छ तयारी कर रहे होंगे या फिर जिनको डीपली पता होगा उन्होंने बिल्कुल पढ़ रखा होगा क्योंकि जैसे आपको बता होगा के कैकबूतर, खैकरगोस, गैगमला और गैघडी ये सारे एक ही जम्रे में आते हैं यानि के एक ही गुरूप में रखे गए हैं तो हिंदी में और उर्दू में एक चोटा सा डिफरेंस ये भी है के उर्दू में जितने भी हर्फ हैं उनको शकल के एतबार से एक गुरूप में रखा गया है और हिंदी के जितने भी गुरूप है उनको किसकी एतबार से रखा गया है उनको अदाइग यानि के हर्फ की जो अदाइग है उनके एतबार से उनको एक गुरूप में रखा गया है तो आपने भी देखा होगा अभी आप देख रहे हैं कि इसमें जितने एक शकल है यह निकि एक शकल के सारे अलफास जो हैं वो एक तरीके से एक ही गुरूप में रखें गया है इसी तरह से उर्थ कितने गुरूप हैंतों इस तरह से और जीतनी भी यह वर्ड है 38 या 36 या 38 उसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे अभी अगली वीडियो में यानि कि इसी वीडियो में आगे तो वो अभी डिस्कस करेंगे कि हम 36 माने या 38 माने लेकिन जो गुरूप है उर्दू के अलफाज को 18 गुरूप में बाटा गया है वो हम पढ़ेंगे थोड़ देर में तो चलिए फिर वीडियो को आगे बढ़ाते है तो सा हो गया सा के बाद आता है जीम फिर आएगा चा और फिर आएगा हा और फिर आएगा खा तो देखें ये एक पुरा गुरूप हो गया क्योंकि ये सारे एक ही तरीसे हैं बस इसमें क्या है नुक्ते का फरक है हम बात करते हैं डाल डाल जाल तो ये एक गुरूप है तीनों का तो आप देखें ये भी एक गुरूप ही है हम बात करते हैं रा फिर आएगा जा सोरी जा नहीं आएगा फिर अड़ा आएगा जा और फिर ये जा बात करते है सीन स्वाद और स्वरी बड़ा शीन आएगा सीन स्वाद ज़ाद तौ जा, आई, गई, फा, काफ काफ के बाद आएगा लाम, ने सोरी, काफ के बाद आएगा छोटा गाफ और काफ के बाद आएगा गाफ, फिर लाम, नून, नीम, नून और नून गुना, नून गुना और नून में क्या फ़रक है सिर्फ? नुक्ते का फरक है नून गन्ना हो गया और फिर आएगा हा और फिर है आओ हा ये गोल हा है और फिर आएगा हेदो चस्मी वाला हा फिर आएगा हमजा या और या ठीक है ये इस तरह से टोटल कितना हुए उन करा इनकी संक्य कितनी है 40 है लेकिन मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था के उर्द्म में हर्फों के संके कितनी है 36 है यह फिर 38 है तो बाज मुहक्कीं ने कितना बताया है 36 बताया और बाज ने कितना बताया है 38 बताया तो मैंने सोचा कई चीज को गूगल करके देख लेते हैं, क्योंग गूगल को तो सब पता होता है, लेकिन गूगल ने मुझे जो बताया, वो बताया 49, चाहे उसका आप उपर देख सकते हैं, गूगल का स्क्रीन शोट, तो 59 बताया, तो फिर मैं असंजमस में पढ़ गया, कि कौन सा सही है, तो मेरी अप इकारी हर्फ कहा जाता है, उसको भी पढ़ेंगे कि कौन से वर्ड़ को इकारी कहा जाता है, उसमें जो है, क्योंकि आपको पता होगा, कि अर्दू की जो कैटेगिरी हैं, मतलब अर्दू को दो भागों में तक्सीम किया गया, एक कहते है हुरूफ मुफरद और एक कहते है हुरूफ मुरकब, तो जो हम पढ़ रहे हैं, यह हुरूफ मुफरद हैं और इसके बाद आएंगे हुरूफ मुरकब, तो हुरूफ मुरकब कितने हैं, उनकी संख्या 14 है, उसको भी हम अभी पढ़ेंगे, तो इस तरह से कितना हो जाते हैं, टोटल 52 हैं, तो अर्दू में के अर्वी में जो है, वो हम्जा को एक मातरा माना गया है, ठीक है, और नून गुन्ना भी ये एक क्या है, ये भी एक मातरा है, तो ये दोनों को निकाल दे जाए, तो ये क्योंकि ये दोनों मातरा हैं, लेकिन आती किसम हैं, उर्दो अल्फबेट में आती हैं, तो इस तरह से आगे क्योंकि जो 14 वर्ड हैं कौन से वर्ड हैं जो 14 वर्ड हैं जिनको कहते हैं हुरूफे मुरक्कब कहते हैं वो हम अभी पढ़ेंगे तो चलिए आईए शुरू करते हैं तो उर्दु के जो अल्फा बैट है उन्हें दो भागों में तकसीम किया गया है जो पहले हमने अभी पढ़े उन्हों कहते हैं हुरूफे मुफुरत कहते होना उनकी संकह कितनी बताई हमने अभी 38 बताई अब बात करते हैं दूसरे हल ख़िती वहाया हरूफ मुरखकळ उनकी संकह कितनी है चोद है तो अभी हम क्या पढ़ेंगे हरूफ मुरखकळ पढ़ेंगे ठीक है तो चलिये खिर सुरू करता है हुरूफ मुरकब पड़ेगा, कितने हैं जो 14 हैं, तो सबसे पहले क्या आएगा उसमें, तो इसमें आपको इटिवाइड करके बता दूँ, क्यntकि ये दो ऐकशर से मिल कर बनता है, कि मैं आपको बताका था ये एक हेडो चस्मी तो इसमें ये दो वड़ होते हैं पहले आता है के और फिर आता है ए ठीक है जो ये नीचे इसमें डंडा लगता है इसको कहते हैं हलंद क्या कहते हैं हलंद तो हलंद का मतलब यह है कि यह वाला आदा है और यह वाला भी आदा है तो इस तरह से दो आदा है आदे मिलकर क्या बनाते हैं एक वड बनाते ह इसी तरह उर्दु में भी कुछ वड़ है जिने अरुफ मुरकब कहते हैं जो दो लफ्से जुड़के बने होते हैं तो सबसे पहले आगा जैसे आपको दिख रहा होगा यह हुआ बा और फिर हा ठीक है तो यह क्या बन जाएगा वैसे यह इस तरह से यह बहलू है अब बात करते हैं अगले हर्फ की तो अगला हर्फ है पा ठीक है यह क्या है फा यह पा और पिलस हा करके बनेगा ठीक है इस तरह से यह आप हिंदी के वर्ड़ से आप उसे रिलेड करके पर सकते हैं उससे क्या होगा कि आपकी जो मश्क है वो भी जादा अच्छी हो जाएगी अब बात करते हैं कि यह आएगा था यानि कि ता दो नुक्ते और प्लस हा अब बात करते हैं अगले हरुफ की तो अगला होगा ता यानि कि इस तरह से और फिर हा यानि कि हा तो कंपल सिरी है यह दो वर्ड मिलके एक सा जुड़ेंगे यानि कि जिस तरह से हमने कै पढ़ाता यानि कि जितना भी अक्षरा उसमें आ आएगा ही आएगा तो माल लिजिए आप इसको यह इस तरह से डिनोट करेगा ठेके यह यह वाला हा की तरह है इसमें तो आप यहां से ऐसे लिख सकते हम आगे खीच लेंगे जहा हो गया अब बात करते हैं जहा की या फिर इसको उर्दू में लिखते हैं क्योंकि इधर थोड़ा सा लेफ्ट राइट का प्रोब्लम हो रहा है ना कि क्योंकि जो बच्चे सीख रहे होंगे जैसे के हिंदी में तो पूसित तरह से लिखते हैं फिर इस तरफ से लिख जाते हैं लेकिन उर्दू में इस तरफ से शुरू करते हैं तो अब मैं आप इहां पर इस और फिर बात करते हैं टा तो ये भी टा में ही आ जाएगा बात करते हैं तो ये के कबूतर और पिलस हा बात करते हैं अगले की तो ये भी किस तरह से बन जाएगा गाफ और हा यानि कि गाफ और पिलस हा अब अगला जो है आप साथ के साथ नोट डावल करते रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही important topic है अब बात करते हैं meme और हा की तो यह जाएगा meme और plus हा बात करते हैं noon ना noon शुदे इस तरफ लिख लेते हैं कहां लिखे उपर की तरफ लिख लेते हैं ज्यादा बहतर रहे हैं noon नून पिलस हा तो इनकी जो संक्या है वो 14 है तो एक यहाँ पर लिख लेजिए ठीक है तो यह कितना हुए टोटा 14 एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा 14 तो यह हुआ 14 तो इनको क्या कहते हैं यह हैं हुरूफ मुरक्कव हैं ठीक है आप चाहिए थे इनका एक स्कीन शोट ले सकते हैं तो हमने हुरूफ मुरक्कव पढ़ लिया है आप इसका स्कीन शोट ले सकते हैं तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं अगले कोर्स की तरफ अगले टोपिक की तरफ इसी में हैं और आज की जब वीडियो है उसकी तरफ बिलकुल अंत करते हैं आज की लेक्चर को बस थोड़ इसी देर में हैं काफी लंबा लेक्चर हो गया है आज तो आज हमने हुरूफ तहजी पड़े और हुरूफ मुरक्कव पूरे हमने कर लिये हैं तो अब बात करते हैं कि इसके पूरे मजमिय को कहा जाता है तो जैसे आज आपको पता होगा हिंदी के वर्ड माला जो होती है उसको क्या कहते है हिंदी में जो होती है उसको कहते है वर्ड माला ठीक है यानि कि पूरे जितने भी होते हैं वो बावन जो होते है उसको कहा जाता है वर्ड माला इसी तरह से अंग्रेजी में जो होती है उसको कहा जाता है अल्फबेट जिसमें कितने अक्षर होते हैं 26 इस परे हरूफ कर जो मुरख्कब को और मुफृत को मिला एजे जो वर्ड बनते हैं उसको क्या जाता है उसे कहा जाता है अब जद अब जद आप इसको उर्दो में इस तरह से लिख सकते हैं अब जद और इसमें केतना होते हैं 52 कभी-कभी मुहक्किकी इन्य जैसे मैंने अभी बता रहे हैं